नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Ayurgyan YouTube channel में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके लिए एक शिकंजी लेके आया हूं जो कि है मोटापा घटाने के लिए। दोस्तों ये शिकंजी, ये औषधि अगर आप निरंतर एक से दो मास तक आपको लेना है तो आपको आपके मोटापे में काफ़ी फ़र्क महसूस होगा। इसमें हम इस्तेमाल करने वाले हैं नींबू का और शहद का और पानी का। ये मैंने यहाँ पर नींबू का पहले से रस निकाल के रखा है ताकि वीडियो की ड्यूरेशन थोड़ी कम हो जाए। तो आपको क्या करना है, इस वीडियो में मैं जो भी मात्रा आपको बताऊं उसका विशेष ध्यान रखना है। कितने ग्राम पानी लेना है, कितने ग्राम नींबू का रस लेना है, कितना शहद लेना है, और इसमें आपको जो भी मैं परहेज बताऊं वो भी करना है। दोस्तों जब मोटापा घटाने की बात आती है तो सबसे पहले आप अपनी खान पान पर ध्यान दें, यानी कि ऐसी चीज़ें मत खाइए जिससे कि मोटापा बढ़े। दूसरी बात आती है, नियमित आप योग करें। ऐसे योगासन जो आपके मोटापा घटाने में आपकी मदद करते हैं वो आपको करना है। उसके बाद ये औषधि लेनी है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पानी की। ये जो पानी है आपको लेना है एक सौ पच्चीस ग्राम, यानी कि पाव का जो गिलास होता है उसका आधा पानी लेना है। इसको सबसे पहले उबालना है। उबालने के बाद आपको इसे ठंडा करना है। ठंडा करने के बाद जब ये गुनगुना हो जाए, गुनगुना रह जाए, तब उसमें आपको क्या करना है, पंद्रह ग्राम ये जो नींबू का रस है, नींबू का रस निकाल के आपको डालना है, जो कि लगभग दो चम्मच के बराबर होता है। तो आपको क्या करना है, इस पानी में पंद्रह ग्राम ये नींबू का रस डालना है। उसके बाद आपको इसमें मिलाना है शहद। ये भी आपको पंद्रह ग्राम मिलाना है, यानी कि दो चम्मच के बराबर यह भी शहद भी आपको इस पानी में मिलाना है। आपको दो चम्मच के लगभग मिलाना है। मैं यहाँ पे आपको सैंपल के लिए बता रहा हूँ। इसको पानी में मिला के जैसे हम शरबत बनाते हैं उस टाइप से इसको आपको मिलाना है अच्छे से। शहद अच्छा मिल जाए, दो चम्मच लेना है पूरा।
और इसको अब आपको करना क्या है, प्रतिदिन सवेरे भूखे पेट यानी कि खाली पेट पीना है। एक मास से दो मास तक ये पीना है। ये जो शरबत है ये पेट के रोग दूर करता है, जठराग्नि तेज बनाता है और ये मतलब आप कैसा भी मोटापा होगा ठीक करने में सक्षम है। तो दोस्तों ये साधारण सा उपचार है, जैसे हम नींबू की शिकंजी बनाते हैं, केवल हमने शहद का इस्तेमाल किया है। शहद नींबू के साथ मिलकर मोटापा घटाता है। और आपको क्या करना है, इसमें विशेष मोटापा घटाने में सहायक योगासन और कसरत क्रियाएं प्रतिदिन करें। और योगासनों में आप उत्तान पदासन, पश्चिमोत्तासन, भुजंगासन, धनुरासन, ये जो है योगासन ये कर सकते हैं। उसके बाद भोजन आपको हल्का करना है, दिन में एक बार करना है। चोकर की रोटी खाना लाभप्रद है। हरी सब्जियों का विशेष सेवन करें आप। सायकाल केवल फल ले। भोजन के साथ जल नहीं लेना है, पानी नहीं लेना है। भोजन के एक घंटे पश्चात थोड़ा जल पिए। चाय, कॉफ़ी, चर्बी बढ़ाने वाले मीठे पदार्थों का आपको सेवन बिल्कुल कम करना है, न के बराबर। ये दोस्तों जो बातें बोली मैंने, आप इस पर विशेष ध्यान दें और ये आप औषधि इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारा ayurgyan यूट्यूब चैनल आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।